दोस्तों, क्या आप खासी से परिशान हो, आपको दवाई लेते लेते 10-15 दिन हो गए हो, फिर भी आपकी खासी जा नहीं रही हो, तो आज हम बात करेंगे आयरवेदिक कफ सिरप कूका के बारे में, जिसके कोई भी साइड इफेक्ट देखी नहीं जाते हैं, और बहुती बह में इसके अलावा, और इसका क्या यूज है, इसको कितनी बार लेना है, तो मैं आगे बताने वाला हूँ, वीडियो को लाज तक देखते रहिएगा, दोस्तों, इस सिरप के अंदर आपको तुलसी, बनप्शा, कंटकारी, यश्टी मदू, पीपली, ये सब चीजे देखने को मिल जाती है, तुलसी को आप सब जानते हो, दोस्तों, यह जो तुलसी है, वो आपको आपकी जो रोग प्रतिरोदक शमता है, उसको भड़ाती है, और जो बनप्शा है, जिसे हम स्वीट वोलेट के नाम से भी जानते हैं, यह अगर कोई बलगम है, तो उसे बाहर निकाल काम करती है, थाड़ है जो कंटकारी, यह आपको अस्मा से रिलीव दिलाती है, जुकाम और खासी से अराम दिलाती है, फोर जो है जश्टी मदू, जिसे हम लिकोराइस कहते हैं, मुलेटी कहते हैं, इसका यूस, गले में खराश और खासी को रोकने के लिए किया जाता है, और फिफ्ट जो है पीपली, यह दोस्तों, कफ को उत्पन होने से रोकता है, तो इस प्रकार से जो यह सिरप है, वो काम करती है, चाहे खासी सूखी हो या गिली, यह दोनों में ही काम आती है, तो दोस्तों, इसको लेना कैसे होता है, तो आपको इसे दिन में तीन बार, दस सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए